CBSE worldz में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम class 10 Science 2020 का बोर्ड क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे और सारे वो क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे जो कि chapter 12 जिसका नाम Electricity है वहाँ से आया है। तो पिछली दो वीडियोस के अंदर हमने 1 मार्क्स और 3 मार्क्स के सारे क्वेश्चन इस पेपर के डिस्कस कर लिए थे। अगर वो वीडियोस आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप उसे वहाँ से देख सकते हो। इस वीडियो में हम सारे 5 मार्क्स के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अब हम 5 मार्क्स के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 13, इसका ए पार्ट है। आपको रेसिस्टेंसेस का रेशियो बताना है। दो कॉपर रॉड है, एक एक्स और एक वाई, इनकी लेंथ आपको दी हुई है और रेडियाई दिया हुआ है, ठीक है। तो रेसिस्टेंस का फॉर्मूला आप जानते हो कि R is equal to rho L by A, ये होता है। अब दोनों रॉड का हम रेसिस्टेंस निकालना है और उसका रेशियो निकालना है, यानी एक एक्स वाला रॉड है, इसको हम आर एक्स मान लेते हैं। ये क्या होगा, देखो रो हमारा रेसिस्टिविटी होता है और मटेरियल दोनों ही कॉपर है, यानी कॉपर का बना हुआ है, मटेरियल सेम होता है तो रेसिस्टिविटी की वैल्यू सेम होती है। यानी यहाँ पर रो एक्स और रो वाई लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि दोनों ही सेम है। तो यहाँ हमने रो ले लिया और लेंथ की जगह हम एल एक्स ले लेंगे, ठीक है, यानी एक्स वाले रॉड की लेंथ अपॉन ए एक्स, यानी एक्स वाले रॉड का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, ये हो गया। इसकी वैल्यू हम पुट कर देंगे। रो तो हमको नहीं पता लेकिन लेंथ पता है कितना है, 30 सेंटीमीटर। तो हम यहाँ पर 30 लिख लेंगे divided by area of cross section यानी पाई आर स्क्वायर, पाई और रेडियाई क्या दिया हुआ है 2 सेंटीमीटर, यानी 2 का स्क्वायर। इसी तरीके से आर वाई भी हम निकाल लेंगे, रो की वैल्यू सेम ही है, L Y upon A Y. ये सारी चीज़ें आपको लिख के शो करनी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि शॉर्ट में डायरेक्ट आपने आंसर लिख दिया, पूरा स्टेप आपको दिखाना है क्योंकि स्टेप पे आपको मार्क्स मिलेंगे। जैसे आपने आर एक्स ये पूरा लिखा ना, इस पे आपको हाफ मार्क्स मिलेगा। आर वाई क्या होगा, यहाँ हम रो लिखेंगे और यहाँ पर लेंथ हमको 10 दी हुई है, पाई और रेडियाई हमारा कितना है 1 सेंटीमीटर, यानी 1 का स्क्वायर। इतना लिख दोगे तो यहाँ भी आपको हाफ मार्क्स मिल जाएंगे। अब इन दोनों को हमको रेशियो निकालना है, यानी R X upon R Y हमको निकालना है। तो आर एक्स को हम एज इट इज़ ऐसे पुट कर देंगे, 30 अपॉन पाई 2 का स्क्वायर। अब आर वाई की वैल्यू नीचे डिनोमिनेटर में जाएगी, लेकिन इसे हम न्यूमरेटर में लाएंगे तो फ्रैक्शन उल्टा हो जाता है, ठीक है। जैसे मान लो डिनोमिनेटर में 1/2 है तो इसको हम ऊपर ले आएंगे तो ये 2 ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो जो हमारा रो 10 बाई पाई 1 स्क्वायर था, इसमें क्या हो जाएगा, पाई और 1 का स्क्वायर ये ऊपर हो जाएगा और रो और 10 यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो रो से रो कैंसिल हो गया, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा और 10 थ्री ज़ा, इस तरह से इसको सॉल्व कर लोगे तो वैल्यू आपकी 3/4 आ जाएगी। तो इस तरह से ये डिवाइड करके शो करना, इस पे आपको हाफ मार्क्स मिल जाएगा। और ये जब आप आंसर निकाल लोगे इस तरह से R X is equal to is to R Y equals three is to four, तो आपको यहाँ पर भी हाफ मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो ए वाला पार्ट टोटल 2 मार्क्स कैरी कर रहा था और इस तरह से स्टेप बाय स्टेप आपको मार्क्स मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि आंसर हो सकता है आपका गलत आ जाए, लेकिन अगर स्टेप आप सही फॉलो करोगे तो जितने स्टेप सही होंगे उतने मार्क्स आपको मिल जाएंगे। और ऐसा हो सकता है कि आपका आंसर सही है लेकिन आपने प्रॉपर स्टेप नहीं दिखाया तो भी आपके मार्क्स कट जाएंगे।
तो ये ए वाला पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसका बी वाला पार्ट है, एक करंट है 500 मिली एम्पियर, वो फ्लो कर रहा है। एक सर्किट है जो कि सीरीज में कनेक्टेड है और इसमें दो चीज़ें, एक इलेक्ट्रिक लैंप है और एक कंडक्टर है, वो सीरीज में कनेक्ट है। अब कंडक्टर का आपको रेसिस्टेंस दिया हुआ है 10 ओम्स और पोटेंशियल डिफरेंस आपको दिया हुआ है, यानी बैटरी के जो वोल्टेज है वो 6 है। आपको इलेक्ट्रिक लैंप का रेसिस्टेंस बताना है। तो सबसे पहले आप गिवन डाटा लिखोगे, आई की वैल्यू क्या है 500 milli ampere, resistance of lamp आपको लेट सपोज हम मान लेते हैं आर वन। इसी तरीके से रेसिस्टेंस ऑफ जो कंडक्टर है हमारा उसको हम are to मान लेते हैं और इसकी वैल्यू तो हमको दी हुई है 10 ओम्स। पोटेंशियल डिफरेंस हमको दिया हुआ है, पूरा आपको लिखना है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, जिसे हम V मान लेंगे। V की वैल्यू कितनी दी हुई है 6 वोल्ट। अब देखो कनेक्शन हमारा सीरीज में है, इसका मतलब जो टोटल रेसिस्टेंस अगर हमको निकालना होगा तो हम आर वन और are to को ऐड कर देंगे तो हमारा आ जाएगा, यानी आर जो होगा हमारा वो R one plus R two हो जाएगा। और आर इक्वल्स क्या होता है, V by I होता है। V कितना दिया हुआ है हमको 6 दिया है, आई हमें 500 मिली एम्पियर दिया हुआ है। अब इसे हमें एम्पियर में चेंज करना पड़ेगा, यानी 1 एम्पियर होता है 1000 मिली एम्पियर, तो 500 मिली एम्पियर की वैल्यू क्या होगी 0.5 एम्पियर। तो ये हम पुट कर देंगे। देखो आर टू की वैल्यू हमको दी हुई है, यानी यहाँ पर मैं फिर से लिखूं R one plus R two की वैल्यू 10 है और ये सिक्स बाई ज़ीरो पॉइंट फाइव, ये 5 पॉइंट यहाँ से हटेगा और यहाँ 0 लगेगा, फाइव ट्वेल्व ज़ा, और आर वन की वैल्यू क्या हो जाएगी twelve minus ten equals two ohms. ठीक है, तो ये वैल्यू आपकी आ जाएगी। अब इसे आप दूसरे तरीके से भी कर सकते थे, जैसे कि आप जानते हो कि सीरीज कनेक्शन के अंदर जो करंट होता है वो सेम होता है, लेकिन जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो आपका डिफरेंट होता है। यानी जितने भी डिवाइस सीरीज में कनेक्टेड हैं उन सब का जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसको हम ऐड कर दें तो टोटल हमारा पोटेंशियल डिफरेंस आ जाएगा। यानी टोटल हमको बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस दिया हुआ है और दो चीज़ें हमारी कनेक्टेड हैं, यानी एक हम वी वन मान लेते हैं, दूसरा वी टू मान लेते हैं। वी वन जो लैम्प का पोटेंशियल डिफरेंस है और कंडक्टर का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हमारा वी टू हो गया। जो आपका आई वन है और आई टू ये बराबर होगा और इसकी वैल्यू कितनी होगी 500 मिली एम्पियर, या हम कह सकते हैं 0.5 एम्पियर। अगर हमको वी टू निकालना है, V is equal to I R होता है, V two is equal to I two और आर टू हो जाएगा। आई टू की वैल्यू क्या है 0.5 और आर टू हमारा क्या है, देखो 10 ओम्स दिया हुआ है, 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा। यानी वी टू की वैल्यू 5 आ गई। वी टोटल हमको 6 दिया हुआ है, V one plus V two हमारा 5 हो गया, तो वी वन की वैल्यू क्या हो जाएगी 1 हो जाएगी। यहाँ से हम फिर से फॉर्मूला लगाएंगे, V one is equal to I one R one हो जाएगा। वी वन हमने 1 निकाला है, आई वन की वैल्यू 0.5 है और ये आर वन, यहाँ से पॉइंट हटेगा, नीचे डिवाइड होगा जो कि मल्टीप्लाई हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लोगे तो बेसिकली आर वन क्या हो जाएगा ten divided by five two ohms. तो इस तरह से भी आ सकता है।
क्वेश्चन नंबर 14 देख लेते हैं, इसका ए वाला पार्ट है, एक 6 ओम का रेसिस्टेंस वायर है, इज डबल्ड ऑन इटसेल्फ। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, कहीं पर नोट कर लो। डबल्ड ऑन इटसेल्फ का मतलब क्या है, इस केस में जो लेंथ होगी वो हाफ हो जाएगी और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या हो जाएगा, वो डबल हो जाएगा, यानी ए की जगह टू ए हो जाएगा और एल की जगह एल बाई टू हो जाएगा। ठीक है, इसे नोट कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको जो नया रेसिस्टेंस है वायर का वो कैलकुलेट करना है। तो पहले का रेसिस्टेंस हमको दिया हुआ है, कितना है, 6 ओम, और फॉर्मूला क्या होता है, रो एल बाई ए। तो इसकी वैल्यू हमको 6 दी हुई है, हमको बताना है नया वाला रेसिस्टेंस, यानी आर डैश हम मान लेते हैं, तो ये क्या होगा, रो और L dash upon A dash. ठीक है, अब यहाँ पर एक लाइन लिखोगे, in this case length L becomes L by two and area of cross section, जिसकी वैल्यू पहले ए थी, बिकम टू ए। ये लाइन आपको लिखनी पड़ेगी। तो यहाँ से आप आर डैश की वैल्यू निकालोगे तो रो एल की जगह एल बाई टू हो जाएगा और ए की जगह टू ए हो जाएगा। इसे हम फर्दर कैसे लिख सकते हैं, ये टू टू ज़ा फोर और वन बाई फोर ये एकदम बाहर हम निकाल लेंगे, रो एल बाई ए ये हो जाएगा। और रो एल बाई ए की वैल्यू हमें क्या है, 6 दी हुई है, तो बस हम यही पुट कर देंगे, सिक्स बाई फोर हो जाएगा और यहाँ से फिर थ्री बाई टू ओम्स, ये आंसर हो गया। इसका बी वाला पार्ट है, थ्री टू ओम्स रेसिस्टर्स, आपके पास 3 रेसिस्टर्स हैं और तीनों की जो वैल्यू है वो 2 ओम्स है, ए बी सी करके उनके नाम है। उनको इस तरह से कनेक्ट करना है कि जो टोटल रेसिस्टेंस है उस कॉम्बिनेशन का वो कितना हो जाए, 3 ओम्स हो जाए। आपको अरेंजमेंट शो भी करना है, यानी डायग्राम भी बनाना है उसका, और उस आंसर को आपको जस्टिफाई करना है कि ये कैसे है, यानी डायग्राम आपको बना के शो करना है कि भाई ऐसे ऐसे रेसिस्टर्स हमने कनेक्ट किए हैं और उसको सॉल्व करके 3 वैल्यू निकाल के दिखाना है कि इस रेसिस्टर को, इस अरेंजमेंट को हम सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू आएगी। तो 3 रेसिस्टर्स को हम किस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं, एक तरीका ये है कि सबको सीरीज में कनेक्ट कर लो। अगर सीरीज में कनेक्ट करोगे तो टोटल रेसिस्टेंस कैसे निकालोगे, सारे रेसिस्टर्स की जो वैल्यू है उसको ऐड कर दोगे, यानी two plus two plus two, इस केस में क्या आ जाएगा, आंसर 6 आ जाएगा। हमको 3 चाहिए तो सीरीज हम कनेक्ट नहीं कर सकते। अगर पैरेलल में करेंगे तो क्या होगा, वन बाई आर क्या हो जाएगा, one by two plus one by two plus one by two, इस तरह से थ्री बाई टू आ जाएगा और आर की वैल्यू फिर टू बाई थ्री आ जाएगा, तो यहाँ से भी नहीं हो सकता। तीसरा तरीका ये है कि दो को हम सीरीज में कनेक्ट कर लें और एक को पैरेलल कर लें। अब दो को सीरीज में करेंगे तो उनका जो टोटल रेसिस्टेंस आएगा आर एस वाला वो क्या होगा, सीरीज में डायरेक्टली ऐड कर देंगे, यानी टू प्लस टू क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। और दूसरा हमारा एक पैरेलल में है और वो हमारा 2 है। यहाँ से अगर हम टोटल की वैल्यू निकालें, यानी इसका मैं थोड़ा सा डायग्राम बना दूं ताकि आपको समझ में आ सके कि हमने ये ऐसे लिया कनेक्शन और एक रेसिस्टर हमने ये लगाया, दूसरा रेसिस्टर हमने ये लगाया, ठीक है, दो सीरीज में हो गए और ये एक हमने यहाँ पर लगा दिया पैरेलल, ठीक है। तो ये दोनों हमारे सीरीज में हो गए और एक हमारा ये पैरेलल में हो गया। तो इन दोनों को जब सॉल्व करोगे सीरीज वाला, तो यही देखो आर एस हमने निकाला 4, यानी इसको मैं पूरा हटा के यहाँ ऐसे शो कर सकता हूँ कि ये इस तरह से हो जाएगा, ये 4 हो गया और ये नीचे वाला हमारा 2 हो गया।
तो अब ये कैसे हैं, पैरेलली कनेक्टेड है। तो अगर टोटल रेसिस्टेंस हम कैलकुलेट करेंगे यानी वन बाई आर, तो क्या हो जाएगा, one by four plus one by two, तो ये थ्री बाई फोर हो जाएगा। इसे रिवर्स करेंगे तो आर की वैल्यू फोर बाई थ्री आ जाएगी। तो अभी भी हमारा नहीं हुआ। इसका मतलब हम ऐसा कर लें कि दो को आपस में पैरेलल कनेक्ट कर लें और एक को हम सीरीज में कनेक्ट कर लें। कहने का मतलब ये है कि ये सारी चीज़ें फेल हो गई, इसको हम हटा देते हैं। तो अब हमारे पास सिर्फ एक ही अरेंजमेंट बचा हुआ है, वो ये है कि एक को हम ऐसे अपना सीरीज में लगा लेते हैं और बाकी जो दो हैं उनको हम पैरेलल कनेक्ट कर लेते हैं इस तरह से कुछ। तो यहाँ से ऐसे करंट जाएगा, ये हमारा टू ओम्स हो गया और यहाँ पर भी टू ओम्स हो गया और ये नीचे वाला भी टू ओम्स। इसका नाम हमारा ए है और ये हमारा बी है और ये सी है। अब पैरेलल वालों को अगर हम सॉल्व कर लें यानी बी और सी को, तो क्या हो जाएगा, जो आर पैरेलल है वो कैसे आएगा, तो पैरेलल हमारा इन्वर्स होता है, तो one upon R P equals to one upon R B plus one upon R C, ठीक है, ये हो गया। इसकी वैल्यू क्या होगी, आर बी की वैल्यू वन बाई टू और आर सी की वैल्यू फिर टू होगी, तो वन बाई टू हो जाएगा। इसे सॉल्व करोगे तो वन हो जाएगा। यहाँ से जो आर पी की वैल्यू है वो आपकी वन आ गई। अब टोटल रेसिस्टेंस हमें जो निकालना है, यहाँ पहले लिख सकते हो टोटल रेसिस्टेंस, ठीक है, जो कि हम आर मान लेते हैं। तो ये आर ए प्लस, क्योंकि अब ये सॉल्व होके किस में हो जाएगा, इसकी जो इक्विवेलेंट वैल्यू आएगी वो सीरीज में कनेक्ट हो जाएगी, यानी ये पूरा ऐसे जाके और ये सीरीज में हो जाएगा, क्योंकि ये जो पूरा पैरेलल कॉम्बिनेशन है वो ए वाले के सीरीज में ही है। तो R A plus R P यानी जो पैरेलल वाला है, आर ए की वैल्यू टू है, आर पी की वैल्यू हमने वन निकाली है, तो टोटल रेसिस्टेंस हमारा क्या हो जाएगा, थ्री ओम्स आ जाएगा, ठीक है। तो ये अरेंजमेंट आपको बना के दिखा देना है और इस तरह से आपको रेसिस्टेंस की वैल्यू निकाल देना है। यही इसका जस्टिफिकेशन है कि देखो इस अरेंजमेंट को हमने सॉल्व किया और थ्री ओम्स इसका आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, इसका ए वाला पार्ट है। आपको नीचे जो कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस दिया हुआ है उसका आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताना है बिटवीन एम और एन, यानी एम से लेके एन के बीच में आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आपको बताना है, ठीक है। तो पहले इसको हम सॉल्व कर लेंगे जो कि पैरेलल में कनेक्ट है, तो यहाँ जो वैल्यू आएगी वो ऐसे कनेक्ट हो जाएगी जो कि सारे में सीरीज में हो जाएगी, यानी आर वन आर टू, और यहाँ से जो आर पी की वैल्यू निकलेगी वो सब आपस में सीरीज होगी और हम फॉर्मूला लगा देंगे, ठीक है। तो पहले स्टेप बाय स्टेप हम करते हैं। आप यहाँ लाइन लिखोगे R three and R four are connected in parallel, तो वन अपॉन आर पी क्या हो जाएगा, one upon R three plus one upon R four. इसे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आर थ्री और आर फोर आ जाएगा, R four plus R three ये हो गया हमारा R P, one upon R P. तो आर पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, इन्वर्स कर देंगे R three R four upon R four plus R three. अब अगली लाइन लिखोगे R one R two and R P are in series, तो जो हमारा इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस होगा आर ई क्यू हम लिख सकते हैं, वो क्या होगा R one plus R two plus R P.
तो बस की वैल्यू आपको पुट कर देनी है R one plus R two plus R three R four upon R one R four plus R three. ठीक है, ये हो गया पूरा। इसको सॉल्व करके बहुत ज़्यादा नहीं करना है, बस इतना हो गया तो आंसर आ गया। इसका बी वाला पार्ट है, आपको बताना है जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग। तो जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग क्या होता है, H equal to I square R T, ये होता है। तो इतना लिख दोगे तो आपको ये नंबर मिल जाएगा। चाहे आप स्टेटमेंट के फॉर्म में लिख सकते हो, the heat produced in a resistor is directly proportional to, यहां तक आप लिखोगे। इसके आगे आप किसी के भी प्रोपोर्शनलिटी लिख सकते हो, यानी ये तो आई के भी, आई स्क्वायर के भी प्रोपोर्शनल है, आर के भी प्रोपोर्शनल है, टी के प्रोपोर्शनल है। तो आप लिख सकते हो पूरा स्टेटमेंट वहां तक लिखने के बाद is proportional to square of current for a given resistance, या लिख सकते हो is directly proportional to resistance for a given current, जो भी करंट दिया है उसके हिसाब से जो रेसिस्टेंस है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, या आप लिख सकते हो is directly proportional to the time for which the current flows through resistor. ठीक है, स्टेटमेंट फॉर्म में लिख सकते हो। वैसे ये बहुत सही है, छोटा सा है और इस पर आपको पूरा नंबर मिलेगा। अब इसका सी वाला पार्ट देख लेते हैं। अब why we need a 5 ampere fuse for an electric iron which consumes 1 kilowatt power at 220 volts. तो पहले तो ये पता होना चाहिए कि फ्यूज़ का काम क्या होता है। देखो, फ्यूज़ इसलिए लगाया जाता है ताकि जितना करंट की ज़रूरत है उससे ज़्यादा फ्लो होने ना पाए। अगर ज़्यादा फ्लो हो रहा है तो वो फ्यूज़ ब्रेक कर जाए और करंट के फ्लो को रोक दे, क्योंकि अगर ज़्यादा करंट फ्लो हो जाएगा तो जिस डिवाइस के अंदर जाएगा उसे ख़राब कर सकता है, उसे जला सकता है। तो यहाँ पर हम करंट की बात कर रहे हैं, तो पहले हम जो इलेक्ट्रिक आयरन है वो कितना करंट कंज्यूम करती है वो निकाल लेते हैं, फिर आगे का डिस्कशन हम करेंगे। तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, P is equal to V I. हमें आई की वैल्यू निकालनी है तो ये क्या हो जाएगा, P by V। P की वैल्यू क्या है, 1 किलो वाट, तो इसे किलो वाट को वाट में हम कन्वर्ट करेंगे यानी 1000 वाट हो जाएगा, और V की वैल्यू हमें 220 दी हुई है। सॉल्व करने पे वैल्यू आएगी 4.54 एम्पियर, यानी इतना करंट इस इलेक्ट्रिक आयरन को ज़रूरत है, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। अगर ज़्यादा फ्लो हुआ तो ये जल सकती है। तो हम फ्यूज़ कैसे लगाएंगे, जिसकी वैल्यू करंट से इससे करीब ही हो, यानी इससे थोड़ा सा ज़्यादा हो। अगर मान लो इस 4.54 से कम होगी तो इतना करंट फ्लो ही नहीं हो पाएगा। मान लो अगर फ्यूज़ हमने ऐसा लगाया जिसकी वैल्यू 3 एम्पियर है, तब क्या होगा, जैसे ही 3 एम्पियर करंट पहुंचेगा ये फ्यूज़ ब्रेक कर देगा सर्किट को और करंट फ्लो रोक देगा। लेकिन इलेक्ट्रिक आयरन को कितना चाहिए, 4.54, तब तो ये चल ही नहीं पाएगी क्योंकि मैक्सिमम ये 3 एम्पियर ही सप्लाई होने देगा फ्यूज़। इसका मतलब हमको ऐसा फ्यूज़ चाहिए जो इससे ज़्यादा हो। अब बहुत ज़्यादा रख देंगे, मान लो हमने 10 कर दिया और करंट मान लो 7 एम्पियर तक फ्लो हुआ तो सर्किट को जला दिया, जो आपका डिवाइस है वो जल गया। तो हम क्या करते हैं, जो डिवाइस जितना करंट कंज्यूम कर रहा है उससे थोड़ा सा ज़्यादा, यानी इतना हम रखते हैं जिससे उस डिवाइस को प्रॉब्लम ना हो और वो अच्छे से वर्क कर सके। इसीलिए हम 5 एम्पियर का फ्यूज़ लगाएंगे। तो आप स्टेटमेंट में लिख सकते हो, since 4.54 ampere current flows in circuit, a 5 ampere fuse must be used.
अब डी वाला पार्ट है why is it impractical to connect an electric bulb and an electric heater in series. तो एक इलेक्ट्रिक बल्ब और इलेक्ट्रिक हीटर को हम सीरीज में कनेक्ट क्यों नहीं करते? तो सीरीज के अंदर करंट सेम होता है। अब बल्ब को करंट ज़्यादा नहीं चाहिए होता है, लेकिन जो हीटर होता है उसको ज़्यादा करंट की ज़रूरत पड़ती है, वो ज़्यादा पावर कंज्यूम करता है। तो दोनों को अलग-अलग करंट चाहिए। अगर सीरीज में कनेक्ट कर दोगे तो करंट दोनों का सेम हो जाएगा, ठीक है। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये कि जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो भी डिवाइड हो जाएगा। इस तरह से इलेक्ट्रिक हीटर को जितने पोटेंशियल डिफरेंस की जरूरत है वो नहीं मिल पाएगी और बल्ब को भी उतना नहीं मिल पाएगा। तो इसका रीजन हम लिख सकते हैं डी वाले का, electric bulb and electric heater will not get currents and voltages as per their requirement, यानी जितना जिसको रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से उतना नहीं मिल पाएगा उसको, इसीलिए इसे हम सीरीज में कनेक्ट नहीं करते। तो ये आंसर हमारा कंप्लीट हो गया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, उसके बगल में एक बेल का आइकन है उस पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर देंगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16 है, इसका ये पार्ट है define power and state its unit. तो पावर क्या होता है? Power is defined as rate of doing work, यानी वर्क करने का जो रेट है उसी को हम पावर कहते हैं। या एक और डिफिनीशन है जो हम लिख सकते हैं, power is defined as rate at which energy is consumed, यानी किस रेट से एनर्जी को यूज किया जा रहा है, कंज्यूम किया जा रहा है, उसी को हम पावर कहते हैं। और इसकी एसआई यूनिट क्या है? वॉट। इसका बी पार्ट है, एक टॉर्च बल्ब है, उसकी रेटिंग दी हुई है 5 वोल्ट और 500 मिली एम्पियर। आपको कैलकुलेट करना है, पहला पार्ट इसमें ये है पावर। तो पावर क्या होता है? P is equal to V I. अब V की वैल्यू 5 है और I हमारा क्या है, एम्पियर में कन्वर्ट करेंगे तो 0.5 हो जाएगा, तो ये 2.5 हो जाएगा वॉट। दूसरा पार्ट है हमें रेसिस्टेंस बताना है, तो पावर की एक और फॉर्मूला होता है वी स्क्वायर बाई आर. तो V की वैल्यू हमारी क्या है, 5 दी हुई, यानी फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव और आर, और पावर अभी हमने निकाला है 2.5। सॉल्व करने पे आर की वैल्यू आएगी 10 ओम्स। थर्ड वाला पार्ट है energy consumed when it is lighted for two and half hour, यानी ढाई घंटे तक अगर उस बल्ब को जलाए रखें तो एनर्जी कितना कंज्यूम होगी। तो एनर्जी का सिंपल सा फॉर्मूला होता है पावर इंटू टाइम। पावर की वैल्यू भी हमने निकाली है 2.5 और टाइम हमको कितना दिया है टू एंड हाफ आवर, यानी 2.5। 25 का स्क्वायर होता है 625, यानी 6.25 वाट आवर। ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब सेवनटीन वाला क्वेश्चन देखते हैं। इसका ए पार्ट है, एक इलेक्ट्रिक बल्ब है जिसकी रेटिंग दी हुई है 200 वोल्ट एंड 100 वॉट. आपको रेसिस्टेंस बताना है। तो यहाँ देखो पावर हमको दी हुई है और वोल्टेज हमको दिया हुआ है, यानी पी, पावर का फॉर्मूला लगाएंगे P is equal to V square by R. यहाँ से हम आर की वैल्यू क्या निकाल सकते हैं, वी स्क्वायर बाई पी। अब बस वैल्यू पुट करना है, वी की वैल्यू हमको 200 दी हुई है, यानी 200 का स्क्वायर अपॉन पावर की वैल्यू क्या है हमको 100 दी हुई है अपॉन 100, ये हमारी आर की वैल्यू आ जाएगी। सॉल्व करोगे तो आर की वैल्यू हमारी 400 ओम्स आ जाएगी।
इसका बी वाला पार्ट है, आपको कैलकुलेट करना है कितनी एनर्जी कंज्यूम होगी। ऐसे ही जैसा कि अभी हमने ए वाले पार्ट में देखा, ऐसे ही तीन बल्ब अगर ग्लो करें कॉन्टिन्यूसली यानी लगातार 10 घंटे तक for complete month of November, यानी नवंबर के पूरे महीने में ऐसा हो रहा है कि डेली 10 घंटे ऐसे ही तीन बल्ब जल रहे हैं, तो कितनी एनर्जी कंज्यूम होगी। अब इसमें क्या करेंगे, पहले हम एक दिन का निकाल लेंगे कि एक दिन के अंदर कितनी एनर्जी कंज्यूम हो रही है, फिर नवंबर में हमारे 30 डेज होते हैं तो उससे हम मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर हमारा आ जाएगा। तो हम यहाँ स्टेटमेंट लिखेंगे, energy consumed in one day, एक दिन में कितनी एनर्जी कंज्यूम होगी, P इंटू टी हमारा पावर इंटू टाइम होता है एनर्जी का फॉर्मूला। एक बल्ब की पावर हमको 100 वॉट दी हुई है, ऐसे तीन बल्ब लगे हैं, इसका मतलब क्या होगा 3 इंटू हंड्रेड। और टाइम कितनी बात कर रहा है कि एक दिन में 10 घंटा ये जल रहा है, यानी इसको हम 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसकी वैल्यू हमारी 3000 वॉट आवर आ जाएगी। इसको हम किलो वॉट में कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, 1000 से डिवाइड करेंगे, क्योंकि एक किलो वॉट के अंदर 1000 वॉट्स होते हैं, तो 3000 वॉट मतलब 3 kilo watt, 3 kilo watt hour, ये हो गया हमारा। अब जो यूनिट होती है, आपके घर में बिजली का जो बिल आता है, कहते हैं ना इतनी यूनिट आपने बिजली कंज्यूम की, तो जो यूनिट की बात होती है ना, 1 यूनिट क्या होता है आपका, 1 किलो वाट आवर, ये इतनी एनर्जी कंज्यूम होगी, यानी 1 kilo watt hour energy consume होगी, तो हम कहेंगे एक यूनिट मीटर चला है, ठीक है। तो इसका मतलब कितना यूनिट ये चला है, हम कह सकते हैं 3 यूनिट। तो ये हमारा 3 यूनिट तो एक दिन का आ गया, हमको पूरे महीने का निकालना है। एनर्जी कंज्यूम्ड इन 30 डेज, 30 दिन के अंदर, क्योंकि पूरा महीना जो होता है नवंबर का वो 30 डेज का है, तो 30 डेज के अंदर कितनी कंज्यूम होगी, एक दिन में 3 यूनिट, 30 डेज में 30 into three that is 90 units. तो ये हमारा बी पार्ट भी हो गया। अब इसका सी वाला पार्ट है, calculate the total cost if the rate is rupees six point five zero per unit. एक यूनिट का दाम आपको दिया हुआ है, कितना है 6.50, तो टोटल कॉस्ट कितनी आएगी, टोटल यूनिट कितना चला है हमारा 90 यूनिट, तो 90 यूनिट के हिसाब से हम कॉस्ट निकाल देंगे। टोटल कॉस्ट हमारा होगा rupees six point five zero multiply by ninety, तो ये हमारा आएगा rupees five eight five point zero zero. अब जीरो जीरो ना भी लगाओ तो भी ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी हमारा यहाँ कंप्लीट हो गया। एटीन वाला क्वेश्चन है, इसका ए पार्ट है, what is meant by the statement the resistance of a conductor is 1 ohm, यानी कोई कंडक्टर है उसका रेसिस्टेंस 1 ओम है, तो इस बात का क्या मतलब हुआ? तो इसका मतलब ये है, if the potential difference across the two ends of a conductor, कोई कंडक्टर है उसके दोनों एंड पे हमने पोटेंशियल डिफरेंस मेजर किया है, क्योंकि आपने पढ़ा होगा, जानते होंगे जो वोल्ट मीटर है जो कि पोटेंशियल डिफरेंस मेजर होता है वो दो एंड के बीच में होता है। जैसे हमने यहाँ एक रेजिस्टर लगाया है तो इसके यहाँ एक पॉइंट, यहाँ एक पॉइंट, यहाँ से हम एक वोल्ट मीटर लगाते हैं, तो दो एंड्स के बीच में मेजर करते हैं तो हमें पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू निकल कर आती है। तो अगर पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू 1 वोल्ट है और करंट जो कि उस कंडक्टर से फ्लो हो रहा है वो 1 एम्पियर है, तो जो रेसिस्टेंस की वैल्यू होगी उस कंडक्टर के लिए वो 1 ओम होगी। तो इस तरह से आप इसे डिफाइन कर सकते हो, इस स्टेटमेंट को एक्सप्लेन कर सकते हो।
या फिर सिर्फ इतना लिख सकते हो कि 1 ओम की वैल्यू क्या होती है। आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा R is equal to V by I. R हमारा 1 ओम है और पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू क्या होगी, 1 वोल्ट होगी, अपॉन करंट की वैल्यू क्या होगी, 1 एम्पियर। इसे पूरा लिख दो, ज़्यादा सही रहेगा, वोल्ट अपॉन एम्पियर। इतना भी लिख दोगे तो भी आपको मार्क्स मिल जाएगा इस ए वाले पार्ट के लिए। इसका बी वाला पार्ट है, आपको डिफाइन करना है इलेक्ट्रिक पावर। तो अभी हमने पावर को डिफाइन किया था, यहाँ इलेक्ट्रिक पावर पूरा लिखा हुआ है, तो हम थोड़ा सा उसी में चेंज करेंगे जो भी मैंने लिखाया था डिफिनीशन। देखो यहाँ पर सिर्फ पावर कहा था तो हमने सिर्फ पावर लिख दिया था। अब इलेक्ट्रिक पावर कहा है तो इस दूसरी वाली डिफिनीशन में हम थोड़ा सा चेंज करेंगे, यानी हम लिखेंगे power is defined as the rate at which, which के बाद हम लिखेंगे electric, electric energy is consumed. सिर्फ पावर था तो हमने सिर्फ एनर्जी लिख दिया, हमको इलेक्ट्रिकल पावर पूछा है तो हमने इलेक्ट्रिक एनर्जी की बात कर ली। अब आगे इसमें ये कह रहा है कि आपको एक एक्सप्रेशन लिखना है जहां पर इलेक्ट्रिक पावर हो, पोटेंशियल डिफरेंस हो और रेसिस्टेंस हो। तो ये फॉर्मूला हमने कई बार देख लिया है, P is equal to V square by R. तो ये हो गया हमारा। इसका सी वाला पार्ट है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो, how many 132 ohm resistors in parallel are required to carry 5 ampere on a 220 volt line. हमसे इसके अंदर ये पूछ रहा है कि 132 ओम्स का कितना रेसिस्टर पैरेलल में हम कनेक्ट करें कि करंट हमारा 5 एम्पियर फ्लो हो और 220 वोल्ट्स का पोटेंशियल डिफरेंस हो, तो हम कैसे निकालेंगे। सी वाले पार्ट की बात कर रहे हैं। तो रेसिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, R is equal to V by I. तो V हमको दिया हुआ है कितना, 220, I दिया हुआ है 5, तो 220 अपॉन 5, इसे सॉल्व करोगे तो 44 आ जाएगा, यानी R की वैल्यू 44 ओम्स आ जाएगी। तो ये जो वैल्यू है ये इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस की है, यानी जितने भी आप 132 ओम्स के रेसिस्टर पैरेलल में लगाओगे उनको सॉल्व करके जब उनका इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकालोगे तो वो कितना आना चाहिए, 44 आना चाहिए। अब यहां पर एक फॉर्मूला आपको याद रखना है कि अगर हमको ये बता दिया जाए कि कुछ रेसिस्टर्स हैं, उन सब की वैल्यू इक्वल है और उन सबको पैरेलल में कनेक्ट किया गया है, तो नेट रेसिस्टेंस की वैल्यू हम कैसे निकाल सकते हैं। तो ये इक्वल होगा जो भी रेसिस्टर की वैल्यू हमको दी हुई है, जैसे यहाँ दिया हुआ है कि रेसिस्टर्स की जो वैल्यू है 132 ओम्स है, तो 132 डिवाइडेड बाई जितने रेसिस्टर हम लगाएंगे उससे डिवाइड कर देंगे। तो हम मान लेते हैं एन रेसिस्टर है, एन की ही तो वैल्यू निकालनी है कि कितने रेसिस्टर हम पैरेलल में कनेक्ट करेंगे। और यहाँ आपको बताना पड़ेगा कि एन है क्या। N is the number of bulbs in parallel, यानी कितने बल्ब हम पैरेलल कनेक्ट कर रहे हैं वो है एन की वैल्यू। तो नेट रेसिस्टेंस की वैल्यू हमने निकाल ली कि टोटल जो मिला के रेसिस्टेंस की वैल्यू आनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, 44 होनी चाहिए। तो इसे हम 44 पुट कर देंगे यहाँ पर, ये इक्वल होगा 132 बाई एन। यहाँ से हम एन की वैल्यू निकाल लेंगे 132 बाई 44, दैट इज 3, 3 रेसिस्टर्स, यानी 3 रेसिस्टर हम पैरेलल में कनेक्ट करेंगे 132 ओम्स के, तब हमको करंट की वैल्यू ये 5 एम्पियर और पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू 220, यानी इस तरह से कुछ कनेक्शन होगा।
132 ओम्स, 132 ओम्स और 132 ओम्स, ठीक है। ये डायग्राम आपको नहीं बनाना, जस्ट ऐसे ही बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको ये वाला फॉर्मूला ध्यान में रखना है कि अगर हमको ये दे दिया हो कि कुछ रेसिस्टर्स हैं, उन सब की वैल्यू बराबर है, उन सबको हमने पैरेलल कनेक्ट किया है, तो नेट रेसिस्टेंस की वैल्यू हम ऐसे निकालेंगे कि हर रेसिस्टर की जो वैल्यू है, क्योंकि बराबर है तो वही एक पुट कर देंगे 132 जैसे यहाँ पर दिया हुआ है, और कितने रेसिस्टर हमने लगाए हैं उससे डिवाइड कर देंगे तो नेट रेसिस्टेंस की वैल्यू आ जाएगी। तो ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर 19 देख लेते हैं। Draw a schematic diagram of a circuit. Schematic diagram क्या होता है? किसी भी सर्किट का जो पेपर ड्राइंग होती है, जहां पर हम सिंबल्स यूज करते हैं, जैसे हम सेल की बात करें तो सेल कैसे बनाते हैं, ऐसे हमने सेल बना दिया। तो एक्चुअली में सेल इस तरह थोड़ी ना दिखता है, सेल तो इस तरह से कुछ होता है, ऐसे बना होता है, यहाँ कंपनी का नाम लिखा होता है और बाकी सारी स्पेसिफिकेशन वगैरह लिखी होती है, तो वो हमारी रियल ड्राइंग होती है। तो स्कीमेटिक डायग्राम में हम सिंबल्स यूज़ करते हैं। तो सिंबल वाला डायग्राम जो आपकी आपके बुक में बना हुआ है वो आपको बनाना है। उसके अंदर क्या होना चाहिए, एक बैटरी होनी चाहिए जिसके अंदर 3 सेल्स लगे हों और हर सेल आपका 2 वोल्ट का हो। A combination of 3 resistors 10, 20 and 30 ohm connected in parallel होना चाहिए। प्लग की लगाना है, एमीटर लगाना है और ये सारे सीरीज में होंगे, ठीक है। इतना काम हम पहले कर लेते हैं। तो हम पहले बैटरी बनाएंगे जिसके अंदर 3 सेल्स लगे हों। एक सेल हमारा ये लग गया, दूसरा सेल ये हो गया और तीसरा सेल ये हो गया। ये हो गई हमारी बैटरी, इसका हमारा पॉजिटिव हो गया, ये निगेटिव हो गया और हर जो सेल है वो 2 वोल्ट का है और ऐसे ही हमने 3 लगाया है, टोटल ये 6 वोल्ट हो गया। अब इसे इस तरह से हम ड्रॉ करेंगे। नीचे के साइड में हम रेसिस्टर्स लगा देते हैं। ये एक रेसिस्टर हो गया और ये हमारा दूसरा हो गया और ये हमारा तीसरा हो गया, ठीक है। ये आगे जाएगा, यहाँ पर यहाँ हम एमीटर लगा देते हैं, ए से हम शो करेंगे, इसका ये पॉजिटिव और ये निगेटिव आगे जाके यहाँ ये हमारी की बन गई, इसे हम लिख देंगे ये की है। करंट का फ्लो भी हम दिखा देते हैं एरो से, यहाँ हो गया ये। अब रेसिस्टर्स की रेसिस्टेंस की वैल्यू लिख देते हैं 10, 20 और 30, यानी ये 10 ओम्स हो गया और ये हमारा 20 ओम्स हो गया और ये नीचे वाला 30 ओम्स हो गया। ये डायग्राम हमारा बन गया। ये डायग्राम बनाना आपके 2 मार्क्स का था। अब आगे इसमें ये कह रहा है कि सर्किट का यूज़ करते हुए आपको ये चीज़ें फाइंड आउट करनी है। ये वाला पार्ट है करंट थ्रू ईच रेसिस्टर्स। तो जैसा कि आप जानते होंगे कि पैरेलल कॉम्बिनेशन में करंट अलग-अलग होते हैं, तो सारे रेसिस्टर का हम अलग-अलग करंट निकाल लेते हैं। तो यही मैं इसको सॉल्व कर लेता हूँ। अब करंट तो अलग-अलग होता है लेकिन पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है वो सेम होता है। तो ये चीज़ें आप स्टेटमेंट के फॉर्म में लिख दोगे। 3 resistors are connected in parallel, hence voltage across each is same, that is 6 volt. Statement लिखने के बाद आप I one की वैल्यू निकालोगे। I is equal to V by R होता है, तो V तो सबका सेम है, पैरेलल कॉम्बिनेशन है।
आर की वैल्यू अलग अलग है, इसे हम आर वन मान लेते हैं। तो वी की वैल्यू सिक्स है, पहले हम टेन वाला निकाल रहे हैं तो सिक्स बाई टेन हो जाएगा, यानी ज़ीरो पॉइंट सिक्स एम्पियर। इसी तरीके से हम आई टू निकाल लेंगे, सेकंड वाला current V by R two, V की वैल्यू वही सिक्स होगी। इस बार हमने ट्वेंटी ओम्स वाला रेसिस्टर लिया है, यहाँ से ज़ीरो पॉइंट थ्री एम्पियर हो जाएगा और I three की वैल्यू हमारी V by are three और इसका आंसर ज़ीरो पॉइंट टू एम्पियर हो जाएगा। बी वाला पार्ट है, आपको टोटल करंट बताना है सर्किट में, तो टोटल करंट क्या होगा, सारे करंट का जो सम है, यानी बी वाले पार्ट की अगर हम बात करें तो आई जो टोटल होगा वो I one plus I two plus I three होगा और इसको ऐड करने पे हमारा वन पॉइंट वन एम्पियर होगा। पहले आपको वैल्यू पुट करनी है, उसके बाद ये आंसर लिखना है, यानी बीच में एक स्टेप है जो कि आपको लिखना होगा। वहाँ पर I one, I to और I three की वैल्यू पुट करके तब ये अगला स्टेप आपको लिखना है। सी वाला पार्ट है total effective resistance of the circuit, यानी ये जो हमारे रेसिस्टर्स लगे हुए हैं इनका हमको इक्विवेलेंट रेसिस्टर निकालना है कि इन सबसे मिला के टोटल कितना रेसिस्टेंस हमको मिलेगा। तो इसको निकालने के देखो दो तरीके हैं, एक तो इन सबको पूरा हम सॉल्व कर लें इन पैरेलल कॉम्बिनेशन को, तो भी हमारा आंसर आ जाएगा। तो पैरेलल में हम कैसे निकालते हैं, वन अपॉन आर इफेक्टिव निकालना है ना, इफेक्टिव कह दे या इक्विवेलेंट कह दे या टोटल कह दे तो बात एक ही है। तो ये होगा one upon ten plus one upon twenty plus one upon thirty. LCM लोगे तो यहाँ पर ये सिक्सटी हो जाएगा, टेन सिक्स ज़ा टू थ्री ज़ा थ्री टू ज़ा, तो ये इलेवन बाई सिक्सटी हो जाएगा और आर इफेक्टिव हम निकालेंगे तो इन्वर्स हो जाएगा, यानी सिक्सटी बाई इलेवन। सॉल्व करने पे फाइव पॉइंट फोर ओम्स आ जाएगा। एक तरीका तो ये है, दूसरा तरीका इससे आसान ही है, यानी आर इफेक्टिव अगर हम निकालें तो क्या होगा, वी बाई आई होगा और वी की वैल्यू यानी टोटल जो पोटेंशियल डिफरेंस है सिक्स हमको दिया हुआ है, टोटल करंट हमने फाइंड आउट कर लिया था वन पॉइंट वन, तो हम इसे वैल्यू पुट कर देंगे six upon one point one, solve करने पे फाइव पॉइंट फोर ओम्स आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, two identical resistors each of resistance fifteen ohms, यानी दो रेसिस्टर आपके पास है, दोनों की वैल्यू फिफ्टीन ओम्स है, उनको कनेक्ट किया जा रहा है एक बार सीरीज में, दोबारा पैरेलल में, और बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस आपको दिया हुआ है सिक्स वोल्ट। आपको कैलकुलेट करना है ratio of power consumed in the combination of resistors in each case. तो दोनों रेसिस्टर्स को हम मान लेते हैं आर वन और are to, ठीक है, दोनों की वैल्यू बराबर है, R one is equal to R two is equal to fifteen ohms और वी की वैल्यू हमको दी हुई है सिक्स वोल्ट। तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, P is equal to V I, यानी वी तो हमको पता है, आई हमको निकालना पड़ेगा। आई कहाँ से निकालेंगे, आई का फॉर्मूला होता है वी बाई आर. तो चलिए पहले हम आई निकाल लेते हैं यहाँ पर। उसके लिए हमको इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस पता होना चाहिए। तो सीरीज कॉम्बिनेशन में कैसे निकालेंगे, R S is equal to R one plus R two, तो फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन कितना हो जाएगा, थर्टी ओम्स। तो I is equal to V by R होता है। यहाँ पर हम सीरीज वाला निकाल रहे हैं तो आर एस की हम बात करेंगे, वी की वैल्यू हमारे सिक्स है, आर एस हमने थर्टी निकाला है, तो ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू एम्पियर।
तो यहाँ से हम पावर निकाल सकते हैं। पहले हम सीरीज कॉम्बिनेशन की निकाल रहे हैं, यानी power of series P S is equal to V I. V की वैल्यू हमारी सिक्स है, आई हमने ज़ीरो पॉइंट टू निकाला है, तो ये हो जाएगा वन पॉइंट टू वॉट। इसी तरह से हम पैरेलल का निकालेंगे, यहाँ पर भी इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस हम निकालेंगे one upon R P is equal to one upon R one plus one upon R two. Value put करके आपको जस्ट सॉल्व कर देना है। आर पी की वैल्यू सेवन पॉइंट फाइव ओम्स आ जाएगी। यहाँ से हम करंट की वैल्यू निकाल सकते हैं, I is equal to V upon R P. V हमारा सिक्स है, आर पी हमारा सेवन पॉइंट फाइव है। सॉल्व करने पे ज़ीरो पॉइंट एट एम्पियर आ जाएगा। और यहाँ से पी पैरेलल का हम निकाल सकते हैं, power of parallel V into I. V की वैल्यू हमारी सिक्स है, आई की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट एट है, तो यहाँ से फोर पॉइंट एट वॉट्स आ जाएगा। तो हम लिखेंगे रेशियो ऑफ पावर, पहले सीरीज का है यानी P S upon P P is equal to one point two upon four point eight. Solve करने पे वन बाई फोर आ जाएगा, यानी हम ये कह सकते हैं कि P S is to P P equal होगा वन इज टू फोर के। तो ये हो गया हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, इसका ए पार्ट है, दो लैंप हैं, उनकी रेटिंग दी हुई है हंड्रेड वॉट एंड टू ट्वेंटी वोल्ट्स और दूसरा है टेन वॉट टू ट्वेंटी वोल्ट्स। उनको कनेक्ट किया गया है पैरेलल में और सप्लाई दी जा रही है टू ट्वेंटी वोल्ट की। आपको टोटल करंट फाइंड आउट करना है थ्रू द सर्किट। तो पैरेलल कनेक्ट किया गया है, इसका मतलब करंट अलग-अलग होगा, तो दोनों का अलग-अलग करंट हम फाइंड आउट कर लेते हैं। आई वन की बात करें तो देखो P is equal to V I वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। आई निकालने के लिए क्या होगा, I is equal to P by V, ठीक है। तो आई वन की वैल्यू क्या होगी, पावर ऑफ फर्स्ट वाला जो लैंप है हमारा अपॉन we, क्योंकि पैरेलल के अंदर जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है उसकी वैल्यू सेम होती है, और वैसे भी यहाँ दिया हुआ देखो टू ट्वेंटी, टू ट्वेंटी और टोटल भी टू ट्वेंटी है। तो पहले वाले की हमको हंड्रेड what दी हुई है और ये टू ट्वेंटी दिया हुआ है। सॉल्व करने पे इसे हम फ्रैक्शन में ही रखते हैं टेन बाई ट्वेंटी टू ए यानी एम्पियर। सेम इसी तरीके से हम आई टू का निकाल लेंगे, P two by V, P two की वैल्यू क्या है, पावर दूसरे वाले की टेन अपॉन टू ट्वेंटी और ये हमारा वन बाई ट्वेंटी टू एम्पियर हो जाएगा। तो अगर हम टोटल की बात करें तो ये क्या हो जाएगा, I one plus I two, value put करके आपको दिखाना है, और ये आपका इलेवन बाई ट्वेंटी टू हो जाएगा। और यहाँ से अभी हम इसे सॉल्व कर सकते हैं, इलेवन वन ज़ा इलेवन टू ज़ा यानी वन बाई टू और हमारा ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्पियर हो जाएगा। अब इसका बी वाला पार्ट है, दो रेसिस्टर्स हैं, एक्स और वाई उनके नाम है। रेसिस्टेंस की वैल्यू दी हुई है टू ओम्स एंड थ्री ओम्स। पहले इनको ज्वाइन किया जा रहा है पैरेलल में और उसके बाद सीरीज में। दोनों ही केसेस में चाहे पैरेलल कनेक्ट हो रहा हो या सीरीज कनेक्ट हो रहा हो, वोल्टेज की जो सप्लाई है वो फाइव वोल्ट है। पहला वाला पार्ट ही है कि आपको एक सर्किट डायग्राम बनाना है और शो करना है जो रेसिस्टेंस के कॉम्बिनेशन है दोनों ही केस में, सीरीज और पैरेलल में। तो हम बी का फर्स्ट पार्ट कर रहे हैं यहाँ पर। तो हम पहले बना लेते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन। यहाँ पर हम एक रेसिस्टर लगाते हैं और ये हमारा दूसरा रेसिस्टर हो गया। एक हमारा टू ओम्स का है और दूसरा हमारा थ्री ओम्स का है।
यहाँ पर नीचे एक बैटरी कनेक्ट होगी, सेल लगा लेते हैं, ठीक है, ये हो गया। ये पॉजिटिव है और ये निगेटिव है, करंट ऐसे फ्लो हो रहा है, आई से हम करंट शो कर देते हैं, यहाँ भी एक एरो शो कर देते हैं। और ये सेल हमारा कितना है, सिक्स वोल्ट का। यहाँ पर हम स्विच लगा देते हैं और ये हमारा पैरेलल का हो गया। इसी तरह से हम सीरीज़ कॉम्बिनेशन का बना लेंगे। यहाँ पर हम एक रेसिस्टर लगाए और ये दूसरा रेसिस्टर हमारा लग गया, एक हमारा टू ओम्स का है और दूसरा हमारा थ्री ओम्स का है। और ये हमने एक सेल लगा दिया है। यहाँ पर हम एक स्विच लगा देते हैं और ये हमारा सर्किट कंप्लीट हो गया। ये पॉजिटिव है, ये निगेटिव है, करंट ऐसे फ्लो करेगा। यहाँ से होते हुए आई से हम करंट शो कर देते हैं। पोटेंशियल डिफरेंस एक बार देखें कितना है, फाइव दिया हुआ है, हाँ तो यहाँ सिक्स नहीं होगा, फाइव होगा, ठीक है, फाइव दिया हुआ है तो फाइव ये वोल्ट होगा और यहाँ पर भी हमारा ये फाइव वोल्ट होगा। तो ये दोनों डायग्राम आपके हाफ हाफ मार्क्स के थे। इसका सेकेंड पार्ट है calculate the voltage across three ohm resistor in series combination of resistor. तो सीरीज वाले कॉम्बिनेशन की बात हो रही है यहाँ पर, जो थ्री ओम्स वाला है इसके अंदर क्या पोटेंशियल डिफरेंस होगा, क्योंकि सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट तो सेम होता है लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस अलग-अलग होता है। तो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस हमको दिया हुआ है फाइव वोल्ट। अगर हमको टोटल रेसिस्टेंस पता चल जाए, यानी इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस पता चल जाए, तो वहां से हम करंट निकाल लेंगे। उस करंट और रेसिस्टर की वैल्यू को यूज करके फिर हम पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लेंगे। तो पहले हम इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस हम निकाल लेते हैं। तो जो हमारा नेट रेसिस्टेंस होगा, नेट आर की जो वैल्यू होगी, सीरीज में डायरेक्ट ऐड कर देते हैं, R one plus R two equals to two plus three, हमारा ये फाइव ओम्स आ जाएगा। यहाँ से हम करंट की वैल्यू निकाल सकते हैं, वी अपॉन आर जो हमारा है, आर इक्विवेलेंट मान सकते हो या आर नेट जो हमने निकाला है वो। तो वी की वैल्यू टोटल हमारी फाइव वोल्ट है और नेट आर हमने निकाला है फाइव ओम्स। सॉल्व करने पर करंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन, यानी आई की जो वैल्यू है वो हमारी वन एम्पियर हो गई। अब करंट दोनों में सेम रहेगा, चाहे टू ओम्स वाले रेसिस्टर की बात कर लो या थ्री वाले की बात कर लो। तो हम यहाँ से कह सकते हैं voltage across three ohm resistor, ये क्या होगा, V is equal to I R होता है। तो आई की वैल्यू अभी हमने वन निकाली है, थ्री ओम वाले रेसिस्टर की बात कर रहा है तो थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा थ्री वोल्ट आ जाएगा। तो यहाँ आके टोटल हमारा ये जो पेपर था वो कंप्लीट हो गया, यानी दो हज़ार बीस में जितने भी इस चैप्टर से क्वेश्चन आए थे वो सारे हमने डिस्कस कर लिए हैं और आपको इसमें बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली होंगी। हो सकता है आपने जब चैप्टर पढ़ा होगा तो बहुत सारी चीज़ें ना पता रही होंगी, लेकिन अब आपको वो पता चल गई है। क्वेश्चन कैसे आता है इसका भी आइडिया आपको लग गया है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और अगर आप चैनल पे नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नीचे सब्सक्राइब का बटन होगा, उसके बगल में एक बेल का आइकन है, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना है, जिससे कि नई वीडियो आएगी तो आपको मैसेज आ जाएगा। मेरा फेसबुक पेज है, उसे भी आप लाइक कर लो। Telegram group है, उसे भी आप ज्वाइन कर लो, वहाँ भी लिंक वगैरह जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं शेयर करता रहता हूँ।
और भी वीडियोस अगर आपको देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। वीडियो चल रही है, उसके राइट साइड नीचे कॉर्नर में एक एरो टाइप का बना होगा, ऐसे एरो टाइप का बना होगा, उस पर क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा। वहाँ आपको चैप्टर पढ़ना है तो उसकी वीडियो के सारे लिंक मिल जाएंगे और इस सीरीज़ की जो तीनों वीडियो है उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा, यानी 1 मार्क्स के क्वेश्चन, 3 मार्क्स और 5 मार्क्स के क्वेश्चन, ऐसे करके आगे ब्लू कलर से लिंक होगा। तो जब अपलोड हो जाएगी वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.